बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने measuringInstrument के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने vernier calliper को डिस्कस किया था। हमने उसमें लेंथ को मेजर करना सीखा था कि अगर हम वन मिलीमीटर से कम की लेंथ को, वन मिलीमीटर से ज़्यादा की लेंथ को अगर हमने मेजर करना हो तो हम उसको किस तरीके से मेजर कर सकते हैं। आज हम एक नेक्स्ट measuringInstrument पढ़ेंगे और आज का हमारा टॉपिक है screw guage. Screw guage एक measuringInstrument है जो किसी भी चीज़ की लेंथ को और thickness को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। अगर हमने vernier calliper से ज़्यादा की thickness मेजर करनी हो या ज़्यादा की लेंथ मेजर करनी हो तो उसके लिए हम screw guage का इस्तेमाल करते हैं। Screw guage को हम माइक्रोमीटर screw guage भी कहते हैं। Screw guage में हम किसी भी चीज़ की thickness को इजीली मेजर कर सकते हैं। सपोज करें अगर हमें इसकी thickness को मेजर करना है तो हम क्या करते हैं, इसको स्टड और स्पिंडल के दरमियान में रखते हैं और उसके बाद हम इसकी thickness को आसानी से मेजर कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम screw guage के पहले पार्ट्स को पढ़ेंगे ताकि हम अगर कभी इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करें तो हमें पता हो कि ये इंस्ट्रूमेंट के जो से पार्ट्स हैं वो किस काम आते हैं। ये हमारे पास होता है यू शेप्ड फ्रेम। इसको हम यू शेप्ड फ्रेम क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कि अगर हम अल्फ़ाबेटिक फॉर्म में देखें तो ये यू शेप में है, इसलिए हम इसे यू शेप फ्रेम कहते हैं। और ये मेटल का बना होता है। इसमें दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है स्टड और एक होता है स्पिंडल। स्टड जो होता है वो फिक्स होता है और स्पिंडल जो होता है वो मूवेबल होता है। मूवेबल का मतलब है कि ये आसानी से मूव कर सकता है। जिस तरह vernier calipers में दो स्केल थे, इसी तरह इसमें भी दो स्केल होते हैं। एक होता है हमारे पास सर्कुलर स्केल। सर्कुलर स्केल इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये क्या करता है, सर्कल में मूव करता है। एक होता है हमारे पास मेन स्केल, ठीक है। एक हमारे पास यहाँ पे इसका पार्ट है रैचिट। रैचिट का क्या काम होता है, किसी भी चीज़ को फिक्स करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये हमारे पास होता है लॉक। जब हम इस लॉक को ओपन करते हैं तो हमारा screw guage वर्किंग करना स्टार्ट करता है, यानी हमारा सर्कुलर स्केल को हम मूव करना स्टार्ट करवा देती हैं। अगर ये लॉक हो तो हम उसमें कोई भी चीज़ को फिट नहीं कर सकते। जो सर्कुलर स्केल होता है इसमें जो हमारे पास टोटल डिवीजन्स होती हैं वो हंड्रेड होती हैं, ठीक है। और इसमें हर लाइन जो होती है वो वन मिलीमीटर के बराबर होती है। अब हम screw guage का इंस्ट्रूमेंट देखेंगे जिससे हमें अंदाज़ा हो जाए कि अगर हम उसमें यूज़ करेंगे किसी भी चीज़ की thickness को मेजर करने के लिए तो हम उसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, ये हमारे पास screw guage है। अब देखिए इसमें ये वाला जो पार्ट है ये हमारे पास स्टड है, ये स्पिंडल है और ये देखिए ये मूव कर सकता है। ये जो है ये लॉक है, इसके अलावा ये जिसको मैं मूव करवा रही हूँ, ये हमारे पास क्या है, सर्कुलर स्केल। और जो ये नीचे स्केल लगा हुआ है ये हमारे पास होता है मेन स्केल। इसको हम कहते हैं रैचिट या नट कहते हैं। ये क्या करता है, अगर हमने इन दोनों के दरमियान में कोई चीज़ रखी है तो वो उसको टाइट करने के इस्तेमाल टाइट करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये हमारे पास लॉक होता है, ये मैंने पहले से ही ओपन किया हुआ है ताकि हम इसको मूव करवा सकें, ठीक है। और अगर ये बंद हो तो ये जो हमारे पास सर्कुलर स्केल होता है ये मूव नहीं करता। अब सपोज करें हमने इसकी thickness मेजर करनी है, हमने क्या किया, इसको स्टड और स्पिंडल के दरमियान में रख दिया। अब सर्कुलर स्केल को मूव करवाया, जब ये इसके अंदर फिट हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, रैचिट से इसको टाइट कर देंगे ताकि ये नीचे ना गिर सके और हम इसकी रीडिंग्स को आसानी से मेजर कर सकें। मतलब ये कि हम रीडिंग आसानी से ले सकें। अब हम screw guage की पिच को फाइंड करना सीखते हैं। पिच किस तरीके से फाइंड की जाती है। पिच हमारे पास क्या होती है, जब हमारा सर्कुलर स्केल मेन स्केल के गिर्द एक चक्कर अपना मुकम्मल करता है, यानी अगर हम इसको थर्टी से स्टार्ट करवा रहे हैं तो क्या करेगा, ये दोबारा थर्टी तक जब आएगा, यानी अपना एक चक्कर मेन स्केल के गिर्द कवर करता है, तो उसे हम कहते हैं पिच। हम screw guage से की पिच इसलिए फाइंड करते हैं क्योंकि ये least count को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होती है। यानी अगर हमने screw guage का least count मेजर करना हो तो उसके लिए हमें पिच फाइंड करना भी बहुत ज़रूरी है। Least count का फार्मूला है pitch of screw gauge divided by number of division on circular scale. C S का मतलब है सर्कुलर स्केल। अब हमने क्या कहा था, पिच हम कैसे मेजर करते हैं, जब सर्कुलर स्केल अपना एक चक्कर मेन स्केल के गिर्द कवर करता है, यानी यहाँ पे हमारे पास वन, यानी एक चक्कर का जो आया वो वन आ गया। Number of division on circular scale, जो सर्कुलर स्केल्स की टोटल डिवीजन होती हैं वो होती है हमारे पास हंड्रेड। वन को हंड्रेड से डिवाइड किया तो हमारे पास आ जाएगा zero point zero one millimetre. Millimetre को सेंटीमीटर में करने के लिए क्या करेंगे, मिलीमीटर को पहले मीटर में चेंज करेंगे फिर सेंटीमीटर में चेंज करेंगे। ये मैंने vernier calliper में आपको सिखाया है। अब हम zero error के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं नो zero error, यानी zero error कब नहीं होता। जब आपका मेन स्केल का ज़ीरो सर्कुलर स्केल के ज़ीरो के बिल्कुल सामने हो। देखें जैसे ये आपके पास मेन स्केल का ज़ीरो है और ये आपके पास कौन सा स्केल है, ये आपके पास सर्कुलर स्केल है। जब मेन स्केल का ज़ीरो और सर्कुलर स्केल का ज़ीरो एक ही लाइन में होते हैं तब आपके पास कोई भी zero error नहीं होता। Zero error कब होता है, जब आपके सर्कुलर स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो से या तो ऊपर चला जाए या तो नीचे चला जाए। Zero error हमारे पास दो तरह के होते हैं, एक होता है हमारे पास positive zero error और एक होता है negative zero error. जिस तरह हमने vernier calliper में डिस्कस किए थे zero error के बारे में, इसी तरह screw guage में भी हम negative zero error और positive zero error को डिस्कस करेंगे। Positive zero error, इसका मतलब क्या है कि positive zero error कब होता है।
ये देखें, ये आपके पास सर्कुलर स्केल है जो मैंने रेड कलर में बनाया है। ये जो है वो आपके पास मेन स्केल है जो ब्लू में है, ठीक है। अब देखें, जब सर्कुलर स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो से नीचे चला जाता है, ये आपके पास सर्कुलर स्केल का ज़ीरो है और ये आपके पास मेन स्केल का ज़ीरो है। जब सर्कुलर स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो के नीचे चला जाता है तो तब आपके पास जो एरर होता है उसे हम कहते हैं पॉजिटिव zero error. याद रखिए, अगर आपके पास zero error पॉजिटिव आता है तो इसकी ज़ीरो करेक्शन क्या आएगी, नेगेटिव में आएगी। अब हम बात करते हैं negative zero error. Negative zero error क्या होता है, ये भी मैंने वैसे ही बनाया हुआ है, ब्लू से मेन स्केल बनाया हुआ है और रेड से सर्कुलर स्केल बनाया हुआ है। अब negative zero error कब होता है, जब आपके सर्कुलर स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो से ऊपर चला जाए। ये आपके पास सर्कुलर स्केल का ज़ीरो है और ये देखिए ये आपके पास मेन स्केल का ज़ीरो है। जब सर्कुलर स्केल का ज़ीरो मेन स्केल के ज़ीरो से ऊपर चला जाता है तब जो एरर होता है उसे हम कहते हैं negative zero error. और इस zero error की जो करेक्शन आती है वो पॉजिटिव फॉर्म में आती है। ये आपने याद रखना है कि पॉजिटिव zero error की जो ज़ीरो करेक्शन आती है वो नेगेटिव फॉर्म में आती है और जो negative zero error की आती है वो पॉजिटिव में आती है, ठीक है। स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेक्चर यहाँ पर ख़त्म हो गया है। screw guage जो आज हमने टॉपिक पढ़ा है वो प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने इसको सारा लर्न करना है। इसमें आपको zero error, ज़ीरो करेक्शन इन सब का भी पता होना चाहिए ताकि जब प्रैक्टिकली आप परफॉर्म करें तो आपको ये सारी चीज़ें आसानी से कर सकें। अब हम नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, मतलब नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारा टॉपिक यहाँ पर ख़त्म हुआ। आप सब अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।